INDmoney का अकाउंट, इसके अलावा US stocks account, इसके अलावा SBM bank saving account, आप तीनों ही अकाउंट किस प्रकार से डिलीट कर सकते हैं हमेशा के लिए। एंड ये तीनों ही अकाउंट डिलीट करने से पहले किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, तीनों ही अकाउंट को डिलीट करने से पहले आपको कौन कौन से स्टेटमेंट है वो डाउनलोड करके रखने हैं, क्योंकि जब भी आप आईटीआर फाइल रिटर्न करेंगे उस समय आपको उन स्टेटमेंट की जरूरत पड़ेगी। आप ये कैसे जस्टिफाई करेंगे कि आपने यूएस की कंपनियों में कितना पैसा इन्वेस्ट किया था और आपने कितना बेनिफिट किया और कितना लॉस किया। सबसे पहला स्टेप है INDmoney के एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही INDmoney के एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे, फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद में ऊपर आपको यूजर का लोगो देखने के लिए मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको आपका नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा काफी सारे यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको माई डिटेल्स में एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा कैपिटल गेन्स वाला, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आपने यूएस स्टॉक्स में ही केवल इन्वेस्टमेंट किया है तो पहले ऑप्शन का चयन करेंगे। अगर आपने म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्टमेंट किया है तो सेकंड नंबर के ऑप्शन का आप चयन करेंगे। अगर आपने दोनों में ही इन्वेस्ट किया है तो दोनों का आपको बारी बारी स्टेटमेंट डाउनलोड करना है। जैसे कि मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कैसे आपको स्टेटमेंट डाउनलोड करना है। यहाँ पे मैं यूएस स्टॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। आप जिस भी साल अकाउंट डिलीट कर रहे हैं उस साल कौन सा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है उस हिसाब से आपको यहाँ पे जो स्टेटमेंट है वो डाउनलोड करके रख लेना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे जनवरी 2021 से दिसंबर 2021 तक का यहाँ पे जो स्टेटमेंट है सिंपली वो डाउनलोड करना चाहता हूँ। फॉर एग्जाम्पल सो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पे मैं डाउनलोड पे क्लिक कर लूंगा, ये डाउनलोड हो जाएगा एंड सेव हो जाएगा। बस से मैं INDmoney के एप्लीकेशन पे आ जाऊंगा। उसके बाद मैं बैक करूंगा। उसके बाद मैं म्यूचुअल फंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। जिस भी फाइनेंशियल ईयर का आप डाउनलोड करना चाहते हैं उस फाइनेंशियल ईयर पे आप क्लिक करेंगे। हो सकता है यहाँ पे आपको ऑप्शन और अधिक दिखाई दे और अधिक कम दिखाई दे, डिपेंड करता है कि आपने INDmoney application पे अकाउंट कब बनाया था उस हिसाब से आपको यहाँ पे जो डेट है वो देखने के लिए मिल जाएंगी। जैसे कि मैं यहाँ पे 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकता हूँ एंड 2021 का। अब आप जिस भी साल का निकालना चाहते हैं या फिर आपने जिस भी साल में पैसे इन्वेस्ट किए थे वो साल आपको पता होगी, सो फाइनेंशियल ईयर भी आपको पता होगा। अब आपको यहाँ पे वो फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करनी है जिस समय आप या तो आईटीआर फाइल रिटर्न कर रहे हैं या फिर खुद देखना चाहते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे 21-22 फाइनेंशियल ईयर का कैपिटल गेन देखना चाहता हूँ, ये स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहता हूँ, यहाँ क्लिक करूंगा। आपका जो स्टेटमेंट है वो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भेज दिया है। ये है पहला स्टेप। उसके बाद में दूसरा स्टेप, आपको ऊपर यूएस स्टॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे देख लेना है कि आपने किस स्टॉक में पैसे तो इन्वेस्ट नहीं कर रखे हैं। आपको होम स्क्रीन पे भी दिखाई देंगे या माई यूएस स्टॉक्स वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। अगर आपके पास कोई भी स्टॉक की होल्डिंग होगी सो वो आपको यहाँ दिखाई देगी। थर्ड स्टेप है कि आपके यूएस स्टॉक्स बैलेंस में कुछ भी नहीं होना चाहिए, यानी कि जीरो डॉलर होना चाहिए। उसके बाद में आपको होम पे वापस से क्लिक कर लेना है। फोर्थ ऑप्शन है आपके SBM bank account में जीरो रुपए होना चाहिए। अगर एक भी पैसा हुआ तो आप अपना जो अकाउंट है वो बंद नहीं कर पाएंगे। सो यहाँ पे मैं यूएस स्टॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। पहला ऑप्शन होगा US Stock Account, यहाँ पे जीरो डॉलर है। यहाँ पे जो सुपर सेविंग अकाउंट है मेरा एसबीएम बैंक में, उसमें लगभग अस्सी पैसे पड़े हुए हैं, यानी कि या तो मुझे इसको एक रुपए कंप्लीट करना है या फिर मुझे इसको दस रुपए कंप्लीट करना है ताकि मैं विड्रॉल कर पाऊं। जैसे कि यहाँ पे मेरा अस्सी पैसा है, इसका मतलब मैं ये अकाउंट बंद नहीं कर सकता हूँ। सबसे पहले आप कंप्लीट बैक आ जाइए। उसके बाद में यूजर के लोगों पे क्लिक करेंगे। माय अकाउंट्स वाले ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा सुपर सेविंग अकाउंट, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे SBM bank account की डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। अब इन बैंक अकाउंट डिटेल में आपको पैसे भेजने हैं, जितना भी आपका कम पड़ रहा है ना उतना पैसा आप भेज लीजिए। यानी कि अगर पचास पैसे है तो पचास पैसे और भेज लीजिए, एक रुपए कर लीजिए, डेढ़ रुपए है तो आसानी से विड्रॉल हो जाएगा, और इससे भी कम है फॉर एग्जाम्पल तो फिर अपने अनुसार जितना कम पड़ रहा है उतना भेज लीजिए। आप जिस भी यूपीआई एप्लीकेशन के माध्यम से भेजना चाहते हैं उसको ओपन कर लीजिए। जैसे मैं फोन पे से भेज रहा हूँ, अगर आप भी फोन पे यूज करते हैं सेम स्टेप आपको फॉलो करने हैं। यहाँ पे आपको मनी ट्रांसफर वाला ऑप्शन मिलेगा, इसमें टू बैंक यूपीआई आईडी का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। तीन ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेंगे, bank accounts, UPI ID, UPI number. Bank accounts वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट रहने देंगे। यहाँ पे ऐड न्यू बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पे एसबीएम बैंक सर्च करेंगे, यहाँ पे एसबीएम बैंक आ जाएगा, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपके जो भी अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पे डालने हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे आईएफएससी कोड भी दिखाई दे रहे हैं, जो भी आईएफएससी कोड आपको दिखाई देते हैं वो आईएफएससी कोड डालेंगे। उसके बाद में आपके अकाउंट डिटेल से ऑटोमेटिक आपका नाम यहाँ पे डिडक्ट कर लिया जाएगा। जो भी नाम होगा वो नाम आपको यहाँ दिखाई देगा। मेक श्योर कि यहाँ पे जो भी नाम दिखाई दे रहा है वो आप ही का नाम हो। उसके बाद में यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। मेरा बीस पैसे कम पड़ रहा है लेकिन मैं एक रुपये भेज लेता हूँ। यहाँ पे मैंने एक रुपये डाल दिया है, पे पे क्लिक करूंगा। पे पे क्लिक करने के बाद में जो भी यूपीआई पिन है आपका वो यूपीआई पिन डालेंगे। उसके बाद में आपका जो पेमेंट है वो प्रोसेस होगा एंड पेमेंट कुछ ही सेकंड्स में आपका हो जाएगा। जैसे देखेंगे पेमेंट मेरा सक्सेसफुली हो चुका है। वापस से INDmoney application पे आएंगे, वापस से आप यहाँ पे यूएस स्टॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। मैनेज के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे हो सकता है कि आपका बैलेंस पहले जितना था उतना ही दिखाए। आप इसको एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा। यहाँ पे आपका जो बैलेंस है सिंपली वो अपडेट हो जाएगा। इसमें अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। जैसे आप देखेंगे एक रुपए अस्सी पैसे हो चुके हैं, एक रुपए मुझे रिसीव हुआ है। उसके बाद मैं यहाँ पे विड्रॉल मनी पे क्लिक करूंगा। उसके बाद में यहाँ पे मेरे पास हो चुका है अब एक रुपए अस्सी पैसे। मैं यहाँ पे डालूंगा एक रुपए अस्सी पैसे। उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में कुछ बेसिक डिटेल दिखाई दे रही है कि दो से चौबीस घंटे लगेंगे ये पैसे मिलने में मेरे बैंक अकाउंट में। जो भी मेरा बैंक अकाउंट लिंक होगा INDmoney के साथ में उसमें ये पैसा भेज दिया जाएगा। उसके बाद में एक्नॉलेज एंड विड्रॉ पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको ओटीपी डालना होगा, आपके registered mobile number and email ID पे भेजा जाएगा। जैसे ही आप ओटीपी डालेंगे ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। आपको वेरीफाई पे क्लिक करने की जरूरत नहीं है, अगर नहीं होता है तो आप वेरीफाई के बटन पे क्लिक करेंगे। जब तक ये विड्रॉल मेरा प्रोसेसिंग में है और सक्सेसफुली मेरे बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट नहीं हो जाएगा एंड INDmoney एप्लीकेशन पे सक्सेसफुल का स्टेटस नहीं आएगा, तब तक मैं INDmoney पे अपना जो अकाउंट है वो भी बंद नहीं कर पाऊंगा। उसके बाद में ऊपर आपको अगेन यूजर के लोगों पे क्लिक करना है। उसके बाद में अगेन बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पे Settings का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में Delete Account का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपसे पूछा जा रहा है कि आप ये अकाउंट क्यों डिलीट कर रहे हैं। सो आप अपने अनुसार यहाँ पे जो भी ऑप्शन आपको मिल रहे हैं सिंपली उनमें से जिस भी ऑप्शन में आप कंफर्टेबल है उसका चयन करें। उसके बाद में आप अपना जो रीजन है वो टाइप कर लेंगे, जैसे मैंने डेमो लिख लिया। उसके बाद में कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे बोला जा रहा है कि are you sure you want to delete your INDmoney account. Definitely मैं श्योर हूँ। उसके बाद में नीचे कुछ पॉइंट आप उनको पढ़ लीजिए। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, yes delete my INDmoney account, यहाँ क्लिक करेंगे। Your INDmoney account has been deleted, यानी कि सक्सेसफुली मेरा INDmoney एप्लीकेशन से अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो चुका है। इसके अलावा मेरा US stock account delete हो चुका है। इसके अलावा मेरा SBM bank account में जो भी सेविंग अकाउंट ओपन हुआ था वो मेरा डिलीट हो चुका है। हो सकता है कि US stocks account में पैसे डिपॉजिट करने के लिए SBM bank का जो सेविंग अकाउंट ओपन किया गया था वो आपका फिलहाल क्लोज ना हो, उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, इसीलिए आपको कुछ मैसेजेस या ईमेल आ सकते हैं। सो आप चाहें तो ईमेल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको ईमेल्स नहीं आएंगे। ये आसान से स्टेप फॉलो करके आप अपने INDmoney account को डिलीट करवा सकते हैं हमेशा के लिए। अगर आपको अकाउंट को डिलीट करवाने में कोई भी समस्या आती है आप कमेंट करके बता सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से काफी ज्यादा मोटिवेशन मुझे मिलता है। और अगर आपने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आप सभी को एक और ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग वीडियो में।